हर बच्चा बच्चपन में बड़ा ही चंचल वा कोमल होता है पर जरूरत होती है एक सई माग दर्शन की पर आज समाज में फैली हुई कुछ कूरीतियां जैसे की असिक्षा, बाल बिभा समाज को किस प्रकार खोकला कर देती हैं और महिलाओं को जीवन और भी कितना संघर्श में बना देती हैं मैंने यही बताने का प्रयास किया है पवन के जरोकों सी उच्चल बहती नदी सी निर्मल कोमल पंखडी गुलाब की वह मचल रही थी बाग में मन उसका ललायत था मन उसका ललायत था पेड़ पर लदे हुए आम में पर डर माली का था थी कैसी विडंबना साथ में जीवन को अपने शर्टों पर जीना जीवन को अपने शर्टों पर जीना चाहत रही थी उसकी कभी पर बंदिशों के भवर जाल में वो जीवन पूरा जीना सकी कभी उम्र की पहली देहलीव पर ही उम्र की पहली देहलीव पर ही वो पराई हो गई छोड़ पिता का घर वो पिया की हो गई छोड़ पिता का घर वो पिया की हो गई बस घर ही तो बदला है रिष्टे और मैं तो नहीं यह सोच उसकी तूट गई पहले साथ दिनों में ही ताने उसके जीवन के अभिन अंग बन गए उच्छलवा कोमलता उसके कहीं खो गए उच्छलवा कोमलता उसके कहीं खो गए दुरभागी ने उसे आजकड़ा कुछी महीनों में शोईत जोड़े ने उसे आपकड़ा पर उसने हिमत को नहीं हारा गर्ब में था उसके पती का अंश प्यारा जीवट विकट करवा समाज से लड़ गई सिक्षा नहीं मिली थी उसे फिर भी उसके महत्व को उपकड़ गई संघर्ष किया उसने संघर्ष किया उसने पुत्र को पढ़ानी में ता उम्र आज उसके सामने आ गए उसके सारे सुकर्म पुत्र उसका जलाधीश बन आया उसके सामने जीवन सफल हो गया उसका आज समाज के सामने यह आज उसके जिन्दगी का अंतिम पड़ाव रहा होगा पर उसने जीवन में क्या खोया क्या पाया यह सोचना होगा झांक यू